साइद सबसे ज्यादा लोगतांत्रिक तरीके से चलने वाला दल अगर कोई है तो ये भारतिय जन्तापाटी है जन्संग की स्ठापना से लेकर आज तक भारतिय जन्ता पार्टी में हमेशा बूत से लेकर राष्टिय अध्यक्स तक के हमारे चुनाव समय समय पर हमारे सम्विदान के अनुकुल होते रहें और पूरी लोकतांत्रिक पद्धती से चुनाव के अधिकारियों की नियुक्ति होती है मत दाता सुची बनती है और फिर चुनाव का सुरुवात होता है बूत के बाद मंदल का, मंदल के बाद जीले का, जीले के बाद प्रदेश का और प्रदेश के बाद राष्ट्रिय अध्यक जी का चुनाव और कारे समीती का चुनाव होता है परन्तु ये वर्ष सदस्यता अभ्यान का भी वर्ष है और हर साल हम चुनाव के पहले नई सदस्यता करते हैं हमारी सदस्यता कारेकाल छे साल का होता है छे साल जब समाप्त होते हैं तब पूरी सदस्यता नए सीरे से होती है और जब छे साल नहीं होते हैं तब इसमें सदस्यों की बडोत्री के साथ बूत को, मंदल को और जीले को वईधानिक माननेता मिलती हैं। कोविड की महमारी के कारण ये सदस्यता का हमारा अभियान समय पर हो नहीं पाया। और जब सदस्यता नहीं होती है, बूत से राष्टी अध्यक्स तक बाकी के चुनाव नहीं होते हैं, तब राष्टी अध्यक्स चुनना समवेदानिक रूप से संभव ही नहीं है। कई बार भूतकाल में भी इस प्रकार के अलग-अलग मौकों के कारण राष्टी अध्यक्स के कारेकाल को एक्स्टेंशन दिया गया। इसी परंपरा का अनुशरन करते हुए स्री जगत प्रकास नड़्डा जी को राष्टी एक कारेकानी ने आज सरवानूमत प्रस्ताव किया है। पार्टी के अध्यक्स के रूप में इनके कारेकाल को बड़ोत्री की जाए। नड़्डा जी बीश जनवरी दोजार बीश को राष्टी अध्यक्स बनने के बाद इस सदी की सबसे बड़ी महमारी कोविड का सामना पूरे देश को करना पड़ा। चुकि देश की कई राज्य सरकारे और केंद्र में भारतिय जनता पार्टी की सरकार होने के कारण स्वाभाविक रूप से इस महामारी का सामना करने में भारतिय जनता पार्टी के संगठन की भूमी का बहुत एहम हो जाती है नड़ा जी के नेतुरतों में भारतिय जनता पार्टी का पूरा संगठन बूत से लेकर राष्टिय स्थर पर सेवा ही संगठन है इस मंत्र के साथ काम में चूटा धेर सारे गाओं में चाहे गरीबों के घर पे मदद पहुचानी हो अन्न पहुचाना हो जिनके कोविर के लक्षन देखे गए उनको टेस्ट के लिए अस्पताल ले जाना हो जिनका कोई नहीं था उनकी सुस्रूसा से लेकर अन्तिम संसकार तक सारे कोविर की महामारी की धति रोद को पार करने में भारती जनता पार्टी के करेकरताओं ने बहुत महतोपुन भूमी का निभाई और नड़ा जी ने उस कठिन काल के अंदर एक वाइबरंसी के साथ संगठन को सिवा के काम में जूड़ा और मैं तो आप सबको आगरा करता हूँ कि हमारा जो डॉक्यूमेंटेंशन है सिवा ही संगठन है इस सूत्र का उसको आप जरूर देखे तो आश्चर जनक तरीके से एक रादनितिक दलका संगठन की इस प्रकार से महामारी में सिवा करत सकता है उसका जुलंत उदाहन बार्टीजंता पाटी ने नड़ड़ाजी के अध्यक्स्ता में देश के सामने रखा दुनिया के सामने भी रखा उनकी राष्टी अद्यक्सा में ही हमने बिहार में सबसे ज़्यादा स्ट्राइक रेट प्राप्त किया महराश में भी NDA को घिन ले तो हम फिर से चून कर आए हरियाना में भी हमारी सरकार बनी इसके बाद उत्रपदेश, उत्राखन, मनिपूर, आसाम, गुजराद इस सब ज जनता पार्टी ने एक बहुत बड़ी सफलता हासिल की है बंगाल के अंदर भार्ती जनता पार्टी ने तीन सीट से 77 सीट का बहुत बड़ा फासला एक ही पांच साल में ताई किया और हम तामिलाड और दक्षिन के राज्यों में भी तेलंगाना में भी एक ताकात बनकर ध सबी राज्यों में हमारी सरकारे तो बनी थी परन्तु संगठन का विस्तार बाकी था नड़ा जी की अद्यक्ता में हमने उत्तर पूर्व के नौर्थिस्ट के सबी राज्यों में संगठन को नीचे पहुँचाने में हमने बहुत बड़ी सफलता प्राप्त की है गोवा में भी हम हैट्रिक लगा कर तीसरी बार और पहली बार पूर बहुमत की सरकार बनाने में हम सफल हुए जैसे आप सब जानते हैं गुजरात के अंदर 156 सीटों के साथ गुजरात ने चुनाओ के सभी रेकोर्ड तोड़ते हुए 53 प्रतिसत मत और 156 सीटों के साथ हमने प्रचंड विज्व हासिल किया मोदी जी का जो करिस्माई नेतृतों है जो लोगप्रियता है वो लोगप्रियता को मत में परिवर्तित करने में और मत को मत गान मतग तक पहुंचाने में नड़ा जी का नितुरत में संगठन का बहुत बड़ा योगदान रहा है, मोदी जी की लोगप्रियता को पूरे देश भर के अंदर इसको आधार बना कर भारतिय जन्ता पार्टी के काम को विश्तार करने में भी उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है सरकार की योधनाओं और सरकार के कारेक्रम और विशेश कर किसान कल्यान के कारेक्रमों को हर किसान तक हर जन जन तक पहुचाने में स्री नड़ा जीने बहुत महतोपूर भूमी का नुबाई है उनके कारेकाल में 120 से ज्यादा विदान सबाओं के चुनाओं हुए है इसमें से 73 विदान सबाओं के चुनाओं में भारतिय जनता पार्टी की जीत हुई है तेलंगाना बंगाल में एक सांदार माहोल खड़ा करने में भी हमें बहुत सफलता प्राप्त हुए जम्मू कस्मिर में BDC के इलेक्षन हो या देश बर में हुए स्थानिय इकाई के चुनाओं हो सब में भारतिय जनता पार्टी ने यस प्राप्त किया है उनके नेत्रूतों में बुथ सचक्तिकरण अभियान के तहट एक लाग तीस अजार बुथों को मजबुत करने का भी काम किया गया लोकसभा प्रवास योजना बना कर हर कारेकरता को लोकसभा प्रवास योजना के अंदर जोडा हर घर तीरंगा को बारतिय जनता पार्टी के हर कारेकरता ने जन जन तक पहुँचाने के साथी राष्ट्र भक्ति को और तिरंगा के सन्मान को हर जन के मन में पुना जागरित करने में बहुत बड़ी भूमी का निभाई है सेवा ही संगठन और मोदी जी के जन्मदिन को जोड़कर सेवा का पखवाड़ा ये दोनों कारेक्रम सेवा ही संगठन ये कोवीड के वक्त कारेकर्म लिया गया और सेवा पखवाडा निरंतर भार्तिय जनता हमारी सदस्यता करते हैं हमारी सदस्यता कारेकाल 6 नित्रूतों में हुई है मन की बात को भी जन का कारेकर्म बनाने में भारतिये जनता पार्टी के संगठर ने बूत स्तर पर मन की बात को सुनने का जो कारेकर्म बनाया इसको हम नीचे ले गए हैं और देश भर में एक विजह संकल्प सभाये और अपना बूत सबसे मजबूत एक दो अभ्यान हमेशा के लिए भारतिये जनता पार्टी के इतियास में नड़्डा जी की भारतिय जनता पार्टी को देन के रूप में जाने जाएंगे मुझे विश्वास है कि मोदी जी के नेत्रूतों में नड़्डा जी के संगरनात्मक नेत्रूतों में 19 से भी ज़्यादा बड़े बहुमत के साथ भार्टिय जनता पार्टी चून कर आएगी और मोदी जी फिर से इस देश के प्रधान मंत्री बन कर इस देश का नेत्रूतों करेंगे इसका हम सब को भर्योसा है मैं समगर पार्टी की और से स्रीमन नड़ा जी को रदय पूर्वक बहुत बहुत बढ़ाई और सुबकामनाय देता हूँ हम सब की अनन्त सुबकामनाय श्री नड़ा जी के साथ है उनके नेत्रूतों में पार्टी ने अपना पैंट भी बढ़ाया है प्रसार भी बढ़ाया ह एक तीनों स्विक्त्र में अनद्डा जी के योगदान को पाटी आज इसकी अनुमोधना भी करती है और उसको स्विकारते हुए इनके कारेकाल को जून दोजार चौबीस तक बढ़ाती है दन्यवाद